नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है M S S S C notes में। दोस्तों, उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती में बंदी रक्षकों की 3638 पदों पर भर्ती प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। जो अभ्यर्थी उत्तर प्रदेश पुलिस में भर्ती होना चाहते हैं उनके लिए एक बहुत ही अच्छा अवसर है, जिसमें कि बंदी रक्षक के लिए तीन हज़ार तीन छः सौ अड़तीस पदों पर भर्ती होनी है, जिसका प्रस्ताव उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड को भेजा जा चुका है। तो चलिए पूरी न्यूज़ को हम जान लेते हैं। और दोस्तों, इसी तरह न्यूज़ से अपडेट रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नीचे रेड बॉक्स दिया है, उसे क्लिक करके बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे आपसे कोई भी वीडियो मिस ना हो। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। दोस्तों, बंदी रक्षक के 3638 पदों पर भर्ती जल्द ही शुरू होने वाली है। प्रदेश के जेलों में बंदी रक्षकों की कमी पूरी करने के लिए जल्द ही तीन तीन हज़ार छः सौ अड़तीस पदों के लिए विज्ञापन जारी किया जाएगा। इसके लिए जेल विभाग ने उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड को प्रस्ताव भेज दिया गया है। एडीजी जेल चंद्र प्रकाश ने बताया कि बंदी रक्षकों के इन पदों में 3012 पद पुरुषों के लिए और 626 पद महिलाओं के लिए। तो दोस्तों याद रखिएगा, आपके जो 3012 पद है ये पुरुषों के लिए है और 626 पद क्या है, महिलाओं के लिए, इनके लिए आरक्षित किए गए हैं। और ये आपकी पूरी भर्ती प्रक्रिया अगले आठ महीने में पूरी करने की पूरी संभावनाएं जताई जा रही हैं। और जहां तक है इसमें आपसे जुलाई से आवेदन लिए जाएंगे। दोस्तों, यूपी पुलिस सिपाही भर्ती की परीक्षा जैसे ही होती है उसके बाद से इस प्रक्रिया को शुरू कर दिया जाएगा। यानी आप बंदी रक्षक के तीन हज़ार छः सौ अड़तीस पदों के लिए आवेदन आपसे लिए जाएंगे और इसकी जो भी विज्ञप्ति जारी होगी हम सबसे पहले अपने चैनल पर अपलोड कर देंगे। हमारे साथ बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, जिससे आपसे कोई भी वीडियो मिस ना हो। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए और वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। मिलते हैं आपसे अगले अपडेट में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।